कि एक तलाब पर एक नवजास यिसु का रोब धान करके परगट हुए थे फिर दिरे दिला करते भी वो अपने कारिये को किया उन्होंने बड़े हो गए इन्दर कुबेर उष्की पद्वी विर्मा विश्न महेश की पद्वी पाकर भी तुम फिर जनम्मर तुम आए तो ये बिर्माकमारी पंथ ऐसे पदस्थ विर्मा और सिव के दवारा चला गया है वो भूत के दवारा अब जैसे कोई गाउं का सरपन बन जाओर फिर वो अगल आपने आपमाजब का कुण सा था था भाई मैं हूँ टारा सरपन्च आजा तो ऐसे यह जो बर्मा विशुनों महेश की इतनी लंबे समय तक उस पर रह जाते हैं पोस्ट पर इनके जल से दाता नहीं यह खुद भी कहें लागजाद मैं भूत बंढ रहा हूं भूत बंढ रहा अग्यान यह भूली आत्मा महाँ पताने कितने लाखों की संख्या में और बैठे हैं बोले बने तो ऐसे इनका यह होता है उदारन होता है तो कहने का भाई हो यह है अपने आत्मों इंदर कुवेर इसकी पद्वी विर्मा वरन दर में राया है और विश्णों नाथ के मन दरड होगा दास के इतने लंबे चोड़े सत्संग के उपर जब तक आप आँखों नहीं देख लोगे कोई परमान आज मानने को नहीं मानो क्योंकि इतना भरमीत हो चुके आउस लोक वेद पर इतना अधरित हो चुके हुआ आप कि जब तक आपके समक्स परमान छह छह होंगे तब तक आप मान नहीं सकते हैं काल नहीं बिगाड इतना दिया गयान को तो इसको सेट करने के लिए रह रहकर ये मापुर्शों के परमान सदगरंथों के परमान आपके रूबरू करने पड़ते हैं इन मैंसे एक एक जैन धरम के परवर्तक रिस्भ देवजी के जैन धरम के महाविर जैन जी बने उनके जीवन के इतियास से आपको परमेश्वर की सवानी का विश्वास बनेगा परमान होगा कोटी जनमतन भरमत होगे कुछ ना हाथ लगयारे कुकर सुकर खरवया बोरे कहुआ हंस बगयारे कोटी जनमतन राजा की नया मिटी नमन की आसा बिक्षक होके दर दर घुम्या मिलाना निर गुन रासा इंदर कुबेर इसकी पद्वी बिरमावन धुम्राया विश्वनात के पुरकों जाके फिर भी उल्टा आया असंग जनमतन मरत्या होगे जीवित क्यों ना मरेरे द्वादस मद्व महल मठबोरे बहुर ना दे धरेरे दोज़क श्वरग दोज़क और स्वरग यानि दोज़क भीस्त दोज़क कहते हैं नरको बहिष्ट कहते हैं स्वरग को दोज़क बहिष्ट सभी तें देखे राजपाठ के रसिया और तीन लोग से तरपति ना ही ये मन भोगी खसिया सत्गुर मिले तो इच्छा मेट है पदमल पदे समाना चलहन सा उस लोग को पठाओं जो आज अमर अस्थाना अब गरीब दास जी कहते हैं कि तीन लोग भी अगर स्पराणी को दे दे तो भी इसका संतुष्टी नहीं होती मन की को इस संत मिले तत्व दर्सी संत मिले थी च्छाए समाप्त करके पर महतुमा मजोड़ा है और कहते हैं वहां सत लोग में ये चार मुक्ती जो यहां की अंती मुक्ती हैं जिनको तुम अंती मुक्ती मानते हो बर्म लोग मजलागा को साय उज्जे सामी पर ये इस तरह की चार मुक्तियां है कहते हैं ये तो खतम होंगी ये तो समाप्त होंगी आपको फाइनल नहीं है चले गए फिर कुछ समय के लिए मुक्ति प्राप्त होगी फिर तुरा सी लाखियों नहीं में आओगे वो सुख रहेगा नहीं तुमारे पास और जो साधना हम बताते हैं सत लोक में जाओगे और ये चारों मुक्ति सदा के लिए तुमारे चर्णों में सुख ये पड़ा रहेगा और अविनासी वो परम अक्सर बरम उत्तम पुर्शेतु अन्य परमातमा एती उधारते ये लोक तुमारे विश्य विवरती अवे इस वरे वो अविनासी परमातमा मिलेगा ये देखिएगा आओ जैन धरम को जाने ये दो परिष्ट पड़ाते हैं आपको इस ये दास ने जो अभी तक आपको मोखिग ग्यान दिया बगवान की वानी बताई ये सिद्ध हो जाएगी सची ये इन ही की लिखी वी पुस्तक है दास ने नहीं बनाई परवीन चंदर जैन एम में सास्त्री इसके लेखक है और ये आओ जैन दरम को जाने ये इसका नाम है ओम हरम न मव ये नकल करा की ओम हरम ये हरीयम नाम है इसको हरम कें ही हराम न म इआ इनकम्प्लीट लेखक है परवीन चंदर जैन है में सास्तरी जमभुदी भश्तनापूर प्रकासे के श्रीमती सुनीता जैन जंबूदीप हश्दनापुर मेरट आब इसके आपको दिखाते हैं 293 प्रष्ट पे ये विशेश परकरन है आउजैन दर्म को जाने 293 प्रष्ट पे प्रशन 333 में प्रष्ट नमबर संख्या श्री महावीर भगवान के अन्य कौन कौन से नाम है उत्तर है अन्य पांच नाम है वीर अतीवीर संद्मती महावीर एमेम वर्दमान अब 294 पाते हैं 294 पे है 355 प्रष्ट है श्री महावीर भगवान के जीवन का कथन कहां से प्रार्म होता है पुरुरुआ नामक भील की प्रियाए से एक पुरुरुआ नामक भील था वहां से इसका जीवन इन्होंने याद है कि यहां से उनको याद है यहां से लिखना शुरू किया और पुरुआ भील कौन था उसने क्या किया यह पुस्कलावती देश की पुंड़ी कीनी नगरी में वहे भीलों का राजा था उसने सागर सेन मुनिराज से मद मास मधूप काचिवर्ट लिया था जिशे जीवन परियंत पालन किया फिर है स्री महाविर भगवान का जीव इस पुरुरा भील के स्रीर ने छोड़ कर कहा गया प्रियाए को छोड़ कर कहा गया उत्तर मिला कि पहले तो सो धरम स्रुग में एक सागर की आयूवाला देव हुआ पहले सो धरम स्रुग में एक सागर की आयूवाला देवता बनिया फिर पहले सुरगसित के बाद महाविर भगवान का जीव किस जीवन में प्रियाय में श्रीर में गया भरत चकरवर्ती की रानी ये भरत जो था जैन दर्म के परवर्तक रश्व देव जी हैं उनके पूतर थे बरत चकरवर्ती की रानी अनंतमती से मारिची नामक जेष्ट पूत्र हुआ तो ये जो मारिची था बाविर जैन का जीव मारिची बना बरत का पूत्र और रशब देव जी के पौत्र हुआ फिर मारिच्ची के श्रीर से कहा गया क्योंकि मारिच्ची वाले जीव ने अपने दादा जी से रस्भ देव जी जेन धर्म के परवर्तक से नाम लिया था और उन्हें ओम नाम ही जाब करते थे और कोई मंतर नहीं होता था उस ओम नाम के जाब करने से और हट तप्यक करने से क्या गया मारिच्ची वाले जीव को रस्भ देव के सिस को डारेक्ट सिस्ता रस्भ देव का ये बर्म सुर्ग में देव हुआ बर्म लोक में चला गायो उसके बाद फिर बर्म सुर्ग से कहां माविर भगवान का जीव किस परियाए में गया आहुद्धा नगरी में कपिल ब्रामन की काली स्टरीक से जटिल नामक पूतर हुआ फिर सुर्ग में गया, अब लंबा ना करते, फिर आगए यह हुआ, यह सुर्ग में गया फिर एक गॉत्तम ब्रामन की कौस की पतनी से अगनी मितर नामक पूतर हुआ फिर महिंदर सुरुग मैं गया अब दोस्सो पेचाड़ों में टोड़ पाट रगा मंदर नगर मैं साल काये, ब्रामन की पतनी से बार्धवाज। नामक पूतर हुआ और बार्दवाज से फिर के बन्या महेंदर सुरुग में देव बन्या महेंदर सुरुग से माविर वगवान का जीव कहा गया इतर निगोद में एक सागर की आईयू वाला निगोदिया जीव है निगोद से निकल कर स्री माविर वगवान का जीव कहा गया अब देखियो कहां गया उन्होंने अनेकों भाव धारन किये जो इस परकार है एक हजार आक वरक्स के सरीर भाव असी हजार सीब के भाव वा सीब समुन्दर में उत्य समुती बनती है बीस हजार नीम वरक्स के भाव नबे हजार बार केल वरक्स के भाव और तीन हजार बार चंदन वर्ष के भाव पांच करोड़ बार कनेर वर्ष के भाव साथ हजार बार वैस्या के सरीर पांच करोड़ बार सिकारी के सरीर और बीस करोड़ बार आथी बीस करोड़ बार आथी और साथ करोड़ बार गदा तेरा गज़ वह यहां गज़ आते कब ना बतेरा और तीस क्रोड बार कुटता हो यह और कसर रहेगी तीस क्रोड बार कुटते के जीवन है मेरे मालिक पुनात्मा कलेजा मुग आवे अर इस ग्यान में थोड़ा सा इंट्रेस्ट रखोगे दासके में फिर देखना निरने क्या होता है तीस क्रोड बार कुटता हो यह वो मानात्मा और साथ क्रोड बार नपुसंक बीस क्रोड बार इस्त्री और नब्बे लाख बार दोबी आठ क्रोड बार गोडे के भाव और बीस क्रोड बार बिल्ली साट लाख बार गर्ब पात्षे मरने और केवल असी लाख बार देव प्रियाय को प्राप्त हुआ किया असी लाख बार ते देवता बन्या कुल और बाखी ये देखे लो रहता है कि साट करोड बार गदा शर्पाइज रलेश देवता पड़ने जो गदाय को गणा बजेरा साट करोड बार ता बहुत गणा हो गया और कुटा थीज करोड बार कुटा ओरते अपने पड़े लिया सारा ये निए मैक्सिमम कस्ट होता है गदे और कुटे के जीवन में अब अगे क्या देखना इसने क्या किया इस महावेर फिर Ayl allegations असी लाक बार देव परियाय को पराफ्टा वैस उपरोकत भ हों को जीवन को भोगने के बाद महावेर स्री महावेर गवाण ने किस परियाय को पराफ्ट किया राजगर नगरमन स्थावर नामक ब्रामन को उस ब्राह्मन से फिर महंदर स्वरगम, साथ सागरवाल आयू का देव हुआ, फिर उस से कहा, राजगरह में विश्व भूती राजा की जैनी राणी से विश्वनन्दी नामक पूतर का पूतर हो गया, विश्वनन्दी के प्रया से निकल कर महा सुकर स्वरगम देव हुआ, फिर तिर पूत नारण नारण हो आयो गए विश्वनन्दी के अथा साथ मिन निकला एक आयो आप साथ मिन नरकमे गया आगे देखो। दोसो चानमा प्रष्ट पे हुआ हूआ, पर शिंगरी पर शिंग होया और पुना पर्थम नरकमे गया, एक नम्बरगे नरकमें वोयो, और फिर कहां इम्वान सिक परवत सिखर पर सिंग होया उस नरकते निकल गया फिर शेर बनया और फिर वो कहां गया सौधर है सुरग में सिंग के तू नामक दे होया फिर कहां गया कनक परवानगर में राजा नक पुंख विद्धाधर की और रानी कनक माला से कंकोजल नामक प नमलिया महा सेगुर सुरुग में दे हुआ फिर दात की खंड़ की पुर्व विदेः पुष्कअकली देशकी पुंडी की निनगरी में राजा सुमित्र रानी मनोर्मा से पिरियमित्र नामक चक्रवर्ती हुआ राजा बन गया और फिर सैंसरा सुरुग में देव हुआ जंबू दीप में छतरपुन अगर में नंदी वर्द नामक राजा की वीर मती रानी से नंद नामक पूत्र हुआ फिर नंद का जीव कहा गया पुष्पोतर वमान में देव हुआ और फिर वो 24 मातीरत कर स्री महाविर बगवान हुआ ओ तरह गजब हुआ ये भी यो बगवान हुआ मतलब इतनी ब्रैन मैटी होका है फिर यो 24 मातीरत कर स्री महाविर बगवान हुआ और फिर महाबिर बगवान के कमाल की आशरी महाबिर बगवान के जीवने कितने पाखन मच चलाए कहते 3073 पाखन मच चलाए ओ तरा गजो मैँ ओ पुनात्माओं यह जो इतियास है मापुर्सों के यह सचमुच इनके साथ क्योंकि यह दिन उन लिख रहे हैं हम तो लिखते हैं, नों के बनावटी बनाली जूट बोल दी, इन्होंने सही लिखा है ये, और ऐसा ही इनके साथ بीता है, पुन्हात्मा जब ये मारीची रूप में, मारीची के सिरी में यही आत्मा, और सीधी रशिब देवजी की सिस बना, जो इनका दादा जी थी, वो निटाया हट यह करते थे उन से यह क्या बना केवल 33 लाख बार तो यह हो